हेलो डियर फ्रेंड्स, आप सभी का Health Viahindi में स्वागत और मैं डॉक्टर आनंद। और जैसा कि आप सभी को मालूम है कि आज 28 अप्रैल है और आज से 18 से 44 साल के सभी लोगों का covidvaccination के लिए registration का दिन है, जो कि 1 मई से vaccination होगा उनको। तो उसके लिए आप जो है CoWIN प्लेटफॉर्म पे भी registration कर सकते हैं और आरोग्य सेतु से भी registration कर सकते हैं। तो 28 अप्रैल आज है और मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे करना है इसमें। वैसे मैंने इसमें इस पे वीडियो बना रखा है, आप उसको देख सकते हैं। फिर भी देखिए, फिर से आप देख लीजिए, गूगल पे जाएंगे और यहाँ पे हम CoWIN लिखेंगे, C O W I N। ये CoWIN G O V dot in पे इस पर क्लिक करेंगे। फिर CoWIN के इसके साइट पे जाएंगे। देखिए यहाँ लिखा है registration of age for age 18 to 44 will be open on अट्ठाईस eighteen twenty eight April two thousand twenty one at four P M. अभी शाम 4 बजे से इसमें registration शुरू हो जाएगा। बहुत देर से लोग लगे हुए थे इस पे, पर ये शो नहीं कर रहा था यहाँ, तो ले भी नहीं रहा था इसमें registration. 18 से 44 साल के लोगों का दिखा रहा था कि इस पे कोई ऐसी नोटिफिकेशन भी नहीं आ रखा था गवर्नमेंट का, पर अभी आ गया है। और इसके लिए जो मैंने आपको बता रखा है वीडियो कैसे बनाना है, कैसे आपको इसका registration करना है। और registration देखो, आप रजिस्टर में जाएंगे और रजिस्टर में जाके आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। ये देखिए, और जैसे ही आप इसमें ओटीपी के लिए क्लिक करेंगे, आपके नंबर पे एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड। उस one time, one time password को आप खोल लेंगे। वेरीफाई कर लेंगे।
और आप एक से और registration कर सकते हैं। इसमें ऐड मोर का ऑप्शन देखिए, मैंने कर रखा पहले से registration, तो तीन लोगों का ऐड मोर करेंगे तो यहाँ पे आपको फ़ोटो आईडी मांगेगा। फ़ोटो आईडी में देखिए आधार कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, पैन कार्ड है, पासपोर्ट है, pension passport, N P R, voter ID, इसमें कुछ डालेंगे। इसमें आधार कार्ड डालता हूँ, पर क्योंकि अब देखिए मैं डेट ऑफ बर्थ डालूँगा यहाँ पे, जैसे नाइनटीन एट्टी डाला तो यहाँ दिखा रहा है, देखिए आप, registration is open only for individuals with age forty five और ओल्डर। तो अभी ये शुरू नहीं हुआ है, चार बजे से शुरू होगा इसमें। और वैसे आप यहाँ पे आधार कार्ड डालेंगे का नंबर, जो भी नंबर आप जिस भी फ़ोटो आईडी का लेते हैं, और उस फ़ोटो आईडी में जो नेम होगा मेल फीमेल डाल के, और जैसे ही आप ऐड करेंगे तो आपको वहाँ पे आपको जो है फिर आपका शेड्यूल मांगेगा, वहाँ पे आपको वहाँ पे registration हो जाएगा आपका registration. अब हम चलते हैं कि इसमें आरोग्य सेतु से कैसे करेंगे। देखिए आरोग्य सेतु ऐप है, आरोग्य सेतु ऐप ऑन करिए, इसको मैंने डाउनलोड कर रखा है। अब आप इस पर जो कोविन लिखा है, देखिए ऊपर जो है आपका स्टेटस कोविड अपडेट vaccination, या जहाँ आई लिखा आई कोविन, आई कोविन पे जाइएगा और वैक्सीन पंजीकरण जहाँ लिखा है दूसरा वाला, इस पर आप क्लिक करिए। यहाँ पे मोबाइल नंबर दर्ज करेंगे आप एट डबल फोर, वेरीफाई करेंगे। अब ओ टी पी आ जाएगा आपका। ये दो ओ टी पी दो मिनट के लिए वैलिड रहता है ये। वेरीफाई करेंगे तो ये देखिए अभी इसमें आप ये इतने लोगों का registration इससे हो, हो चुका है, इसमें वैक्सीनेट हो चुके हैं इसी नंबर से। तो अगर आपको बेनिफिशरी को ऐड करना है, मतलब किसी को फिर इसमें registration कराएंगे। और वही है, इसमें जो है आप कौन सी आईडी लगानी है, Aadhaar, PAN, driving licence, passport, pension, passport, N P R, smart card, voter ID, कुछ भी लगा सकते हैं। पर हम आगे देखेंगे, अगर हम यहाँ पे जैसे आधार कार्ड का नंबर मैं डाल रहा हूँ वन नाइन एट ज़ीरो, ठीक है ना, तो इसमें लिखा था user can register maximum चार बेनिफिशरी को कर सकता है, ठीक है ना। तो अभी ये इसमें registration हो नहीं रहा है क्योंकि अभी जो है इसमें भी जो है जब तक आप चार नहीं बजेंगे तब तक ये है अठारह से चवालीस साल के एज के ये जो है registration नहीं लेगा, रजिस्टर नहीं करेगा। वैसे आप इसमें फ़ोटो अपने आईडी जो भी है, जैसे यहाँ मैंने किया पे आधार कार्ड डाल दिया, आधार कार्ड इसमें लिखा है फ़ोटो आईडी, लाभार्थी का नाम, जन्म वर्ष, लिंग, जो भी आईडी में लिखा हो वही होना चाहिए इसमें, ठीक है ना। अब फ़ोटो आईडी है, जैसे फ़ोटो आईडी है तो फ़ोटो आईडी में आप इसमें डालेंगे आईडी नंबर, फिर यहाँ उसका नाम जो है डालेंगे, फिर यहाँ पे आप डाल देंगे इसमें लिंग में स्त्री पुरुष महिला अन्य में को डालने जन्म तिथि डालेंगे, फिर आप दर्ज करेंगे, आप वेरीफाई हो जाएगा आपका। तो बहुत इजी प्रोसेस है, तो आरोग्य सेतु से भी कर सकते हैं आप, और आप जो है कोविन से भी कर सकते हैं, तो registration कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। आप चार बजे सब लोग अपना registration कराइएगा। बिना registration के आपको जो है अपॉइंटमेंट नहीं मिल पाएगा। और जो पैंतालीस साल से अबव लोग जो है फोर्टी फाइव प्लस, उनका registration तो अभी भी हो ही रहा है। और एक बात और, ये registration जो है निःशुल्क है, इसका कोई चार्ज नहीं होगा registration का, केवल vaccination का जो चार्जेस सरकार डिसाइड करेगी वही चार्जेस लगेंगे। तो फिर thank you आज की वीडियो के लिए। आशा करता हूँ अब ज़्यादा से ज़्यादा लोग registration अपना कराएंगे और कुछ लोग अपने वॉलंटरी हेल्प भी करिए लोगों का registration करने में, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी से जल्दी लोग वैक्सीनेट हों और हम कोविड की इस पेंडेमिक से जल्दी से छुटकारा पाएँ। धन्यवाद। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो healthviahindi को लाइक शेयर करिए, कमेंट करिए आप कैसे वीडियो चाहते हैं, फिर मैं वैसे ही वीडियो आपके लिए लाऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।